दोस्तो जब हम स्पीड की बात करते हैं तो ज़्यादतर दो बाते हमारे दिमाग में आती है या तो रेसिंग कार या हमारा पसंदीदा सूपर हीरो फिलैस है इसमें कोई संदे नहीं है कि फिलैस सबसे तेज है लेकिन वास्तविक जीवन में इसका अस्तितिव नहीं है आपन आज तक कई तेज चीजों के बारे में सुना होगा जिनकी स्पीर बहुत ज़ाद होती है सायद आप सोचते होंगे कि गोली दुनिया की सबसे तेज चीज है लेकिन मैं आपको जिस चीज के बारे में बताने जा रहा हूँ वह गोली से भी आगे निकल जाएगी ये सबी चीजे इतनी तेज हैं कि इनकी स्पीर के आगे आपकी आँखे लिए दोका खा जाएंगे तो आएए जानते हैं अनोखे अंदाज में दुनिया की 10 सबसे तेज चीजों के बारे में तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं नमबर एक सबसे तेज जानवर दोस्तों दुनिया का सबसे तेज जानवर आप चीते को सोच रहे होंगे अगर हाँ तो आप गलत हैं आप सायद इस बात पर यकीन नहीं करेंगे लेकिन इस दुनिया का सबसे तेज जानवर चीता नहीं है इस दुनिया का सबसे तेज जानवर P.E.A.R.E. Green Falcon है P.E.A.R.E. Green Falcon आज तक इस दुनिया का सबसे तेज जानवर है अगर इस बाज की तुन्ना चीते से करें तो चीते की गती सबसे जादा होती है लगबक 70 मिल यानी 112 किलोमेटर परती गंटा वहीं जब एक पेरेगरीन इगल 240 मील 306 किलोमेटर परती गंटे की रफ्तार से गोता लगाता है जो कि चीता के तीन गुने से भी जादा है अगर आप इसकी तुलना दुनिया के सबसे तेज इंसान हुसेन वोल्ट से करे दो उनकी स्पीड भी 44 किलोमेटर परती गंटा है जि आप खुद ही सोचिए जब आप किसी 14 मंजिल इमारत पर चड़ेंगे और वहां से सीधा नीचे आएंगे तो आपकी गति क्या होगी आपको इसमें कोई संदे नहीं होना चाहिए कि यह वाटर स्लाइड दुनिया की सबसे तेज वाटर स्लाइड है इस वाटर स्लाइड का जब आप पानी से भड़े स्विमिंग पूल में गिरने वाले हो इनसानों वाटर स्लाइड से पानी में गिरने से आपके रोंग्टे खड़े हो जाते हैं लेकिन वास्तम में इसकी गति का कोई जवाब नहीं है नमबर तीन सबसे तेज रोलर कोस्टर जब मैं आपको वाटर स्लाइड के बारे में बता रहा था तो आप में से कई लोग रोलर कोस्टर के बारे में सोच रही होंगे तो चलिए बस बात करते हैं दुनिया के सबसे तेज रोलर कोस्टर के बारे में आपने आज तक रोलर कोस्टर के बारे में तो सुना ही होगा रोलर कोस्टर की सवारी करना काफी डरावना अनुभव हो सकता है यदि आपको उचाई से कोई डर नहीं लगता और आप वाकई एक जिंदादिल इनसान है तो आपको फार्मूला रासा की सवारी जरूर करनी चाहिए जो अब तक का सबसे तेज रोलर कोस्टर है यह आपूदावी में फरारी वर्ल्ड में इस्तित है जो अपने मनोरंजन पार्क के लिए जाना जाता है इस रोलर कोस्टर की उचाई लगबग 30 मीटर है जो इसे वास्तब में उचा बनाती है यह रोलर कोस्टर 140 मीट यानि 225 किरो मेटर पर ती घंटे तक की गती तक पहुच जाता है अगर आप इतने तेज रोलर कोस्टर पर बैठेंगे तो आपकी हो सुर जाएंगे नमबर 4, सबसे तेज लिफ्ट इमारतों में लिफ्ट सिस्टम बहुत फाइदेबंध होते हैं लेकिन जब आपको लिफ्ट खाली ना मिले या आप जल्दी लिफ्ट में उपर जाना चाते हैं तो यह आपके लिए सिरदर्द बन सकता है लेकिन क्या हो जब एक लिफ्ट बुलेट ट्रेन की रफ्टार से उपर नीचे होने लगे दुनिया की सबसे तेज लिफ्ट इतनी तेज तो नहीं है लेकिन इसकी रफ्टार वाकई आपके होस उड़ा देगी सबसे तेज एलिवेटर चीन में 530 मीटर उची है गुवांग जो फाइनेंस सेंटर बिल्डिंग में इस्तित है जिसे हिताची बिल्डिंग सिस्टम द्वारब बनाया गया है इसकी गती लगवग 40 मील यानि 65 किलोमेटर परती गंटा है जो वास्तम में तेज है यह एलिवेटर 1600 फीट की उचाई को 30 सेकिंड में त्या कर लेता है जो की वाकई चोका देने वाला है हवा में उड़ने वाली वस्तू में गती की दरश्टी से अधिक बाधाये नहीं होती और नहीं इसके सामने कोई सीमा होती है एक माना वीमान की तर है जो बहुत तेजी से उड़ सकता है और यहां हम विशेज सुरूप से बात कर रहे हैं दुनिया का सबसे तेज हाईपरसोनिक रोकेट चलिज वीमान ऊतरी अमेरिकी एक्स 15 वीमान की जिसे एक वीमान की गति मापने के लिए बनाया गया था 1967 में बने एक्स 15 वीमान की रफ़तार ने ऐसा कमाल दिखाया कि इसका रिकोर्ड आज तक कोई नहीं तोड़ पाया है आपको बता दे कि अब तक दर्ज की गई सबसे तेज गति 4520 मिल यानि 7275 किलोमेटर पर तीगंटा है आपको बता दे कि एक गोली की भी अधिक्तम गति लगवग 4500 किलोमेटर पर तीगंटा होती है यानि यह वीमान गोली से भी जादा तेज है आपको बता दे कि यह कैलकुलेशन आपकी सोच से कहीं जादा तेज हो सकती है लेकिन एक बात तो इससे भी ज़्यादा खास है वो यह कि इसकी कीमत एक अरब डोलर यानि करीब 7000 करोड रुपे है अब जब हम जानवरों के बारे में बात कर ही चुके हैं तो दुनिया की सबसे तेज मचली के बारे में बात क्यों ना करें जिसे पकड़ना और खाना वागई असंबव लगता है सैल्फिस इस दुनिया की सबसे तेज मचली है पानी में तेयरती सैल्फिस को पकड़ना किसी भी जल्याजीव से संबभ नहीं है सैल्फिस पानी में भी 70 मीड यानी 112 किलोमेटर परती गंटे की रफ़तार से तेयरती है इसका मतलब यह है कि इसे फसाना बहुती मुस्किल है तेज होने के साथ-साथ यह काफी भारी भी होती है जैसे कि दुनिया के सबसे भारी सैल्फिस जिसका वजन करीब 100 किलोग्राम था इसलिए यदि आप इस मचली को खाना चाते हैं तो पहले इस मचली को पूर लिए नमबर आठ सबसे तेज ट्रेन जब हमें एक सीमा से ज़्यादा तेज ट्रेन की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में बुलट ट्रेन ही आती है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि सबसे तेज ट्रेन कोन से है और यदि हाँ तो इसकी सबसे तेज गती क्या हो सकती है इस दुनिया की सबसे तेज ट्रेन कोई बुलट ट्रेन नहीं है बलकि यह बिना पहियों वाली फ्रेंच ट्रेन है जी हाँ यह ट्रेन बिना पहियों के चलती है जिसका नाम TGV है जिसकी अब तक की सबसे ज़्यादा स्पीड 575 किलोमेटर परती गंटा है जो की आज तक किसी वे ट्रेन द्वारा पकड़ी गई सबसे ज़्यादा स्पीड है अगर आप इस ट्रेन के लिए लेट हो जाएं तो सोची यह ट्रेन एक मिनट में कहां होगी अगर आप सामान्य हवा की गती की बात करें तो इसमें कुछ खास नहीं है लेकिन अगर यही हवा भ्यंकर तोफान का रूप ले ले तो हजारो घर तबाह हो सकते हैं लाखों जाने जा सकती हैं और करोडों भी जा सकती हैं वैसे आपके मन में भी कभी-कभी यह सवाल जरूर आए होंगे कि आज तक का सबसे तेज तोफान कितना तेज था ऐसा ही 1996 में बॉलिविया में आई एक चकरवात के दोरान हुआ था जिसमें हावा की गती 253 मील परती घंटे तक भूज गई थी यानि करीब लगबग 407 किलोमेटर परती घंटा जो किसी भी इमारत को उखाणने में सक्सम थी यह तोफान सबसे भीशन तोफानों में से एक था और नमबर 10 सबसे तेज प्रोडक्शन कार अब उस चीज के बार में बात करते हैं जिसका सायद आप सभी को इंतिजार था जो है कार की अरिक्तम गती हम सबी दुनिया की सबसे तेज चीज के नाम पर रेसिंग कारों के बारे में सोचते हैं लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि दुनिया की सबसे तेज कार कon सी है इसकी लागत क्या है और इसकी अरिक्तम गती क्या है इस चार का नाम है SSC 281 यह दुनिया की सबसे तेज कार है इसकी रफ़तार लगब 316 मील यानि 508 किलोमेटर परती गंटा है SSC 288 की लागत लगब 13 करोड रुपे हैं तो अगर आप सबसे तेज कार चलाना चाते हैं तो आपको इतने पैसे खरच करने पड़ेंगे तो दोस्तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें और चैनल को सबस्क्राइब करके बैल आइकन जरूर दबा लें ताकि आपको ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन सबस तो मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू